इंदौर जिला प्रशासन ने हर बार की तरह इस बार भी गणेश उत्सव के लिए बनने वाली मूर्तियों के निर्माण के बाद प्लास्टर ऑफ पेरिस से मूर्ति निर्माण के प्रतिबंध का आदेश जारी किया है। हालांकि पहली बार प्रशासन ने अपने आदेश में स्पष्ट किया है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस से बनी मूर्तियों को बाजार में बिकने से पहले जब्त कर उनका निस्तारण किया जाएगा। देखिए ये खास खबर।
देर से जागे प्रशासन ने अब POP मूर्तियों का निर्माण कर रहे निर्माणकर्ताओं पर सख्ती करने के निर्देश जारी किए हैं। कई निर्माणकर्ताओं ने प्रतिबंधित होने के बावजूद भी प्लास्टर ऑफ पेरिस के साथ साथ रासायनिक पदार्थों का प्रयोग करते हुए मूर्तियां बना ली हैं, लेकिन अब वे उनका विक्रय बाजार में नहीं कर सकेंगे। प्रशासन मूर्तियों को अब जब्त करने की कार्रवाई करेगा। प्रशासन ने धारा 144 के अंतर्गत निर्देश जारी करते हुए कहा है कि प्राकृतिक सामग्रियों के साथ साथ ग्रंथों में उल्लेखित सामग्री से ही मूर्तियों का निर्माण कराया जाए। वहीं मूर्तियों की सजावट में प्राकृतिक रंगों के ही इस्तेमाल की स्वीकृति दी गई है। किसी भी प्रकार के रासायनिक व विषाक्त रंगों का इस्तेमाल पूर्णतः प्रतिबंधित किया गया है। यदि किसी ने पूर्व से ही प्लास्टर ऑफ पेरिस से मूर्तियों का निर्माण कर लिया है तो प्रशासन ऐसी सभी मूर्तियों को जब्त कर तकनीकी आधार पर उनका निस्तारण करेगा।
आ, इस बार आप देखेंगे कि समय के पूर्व भी हम लोगों ने इस बार जारी किया है यह आदेश, जिसमें अगर जो लोग अभी बना भी रहे हैं वो भी सतर्क हो जाएं और इसके अलावा अगर आवश्यकता होगी तो जो बन चुकी हैं उनकी भी जब्ती की कार्रवाई सब डिवीजन लेवल पर, बिल्कुल सब डिवीजन लेवल पर एसडीएम्स और एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स की ड्यूटी लगाई जाएगी। हाई कोर्ट के डायरेक्शन काफ़ी वर्ष पूर्व के हैं, जिसका जिस सभी को संज्ञान है और अभी इस आदेश के बाद हम इंडिविजुअली सबको इसकी तामीली भी करवाएंगे।
प्रशासन ने 9 अगस्त से लेकर 9 नवंबर तक के लिए आदेश जारी तो किया है, लेकिन प्रशासन की अनदेखी के चलते निर्माणकर्ताओं ने भारी तादाद में मूर्तियां बनाकर तैयार कर ली हैं। Bureau report, MP news, Indore.